हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपको जो लास्ट ईयर 2023 में जो पेपर आया था वो पेपर सॉल्व करा रही हूँ। और इसका पैटर्न जो अभी वाला अपना पेपर है उससे थोड़ा अलग है, लेकिन क्वेश्चंस अच्छे हैं इसलिए मैं इसको आपको करवा रही हूँ। तो जो भी क्वेश्चन है उनको आप करते हुए चलो। देखो, सबसे पहले ए सेक्शन है, इसमें एमसीक्यू क्वेश्चन है कि अब ये देखो, ये वाला क्वेश्चन अपने पास में ये मान के चलो आएगा ही आएगा। ये मान के चलिए आप कि ये जो आपका फर्स्ट चैप्टर में जो लास्ट में एक टेबल दी हुई है उसमें से एक क्वेश्चन फर्स्ट जो आपका एमसीक्यू है वो वही बनता है। सबसे पहले इसमें पूछा हुआ है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, तो वो आपको पता है कि आई ए आर आई ये कहाँ है आपका, न्यू दिल्ली में। फिर उसके बाद में सेकंड अपना पास में who started plant embryo culture, तो ये भी आपका सिंपल सा है, हेनिंग ने करा था, स्टार्टिंग इन्होंने करी थी इसलिए इन्होंने स्टार्टिंग पूछा है। और उसके बाद में लेबेंक ने करा था, लेकिन यहाँ स्टार्टिंग पूछी हुई है, तो इसका आंसर आपका क्या आएगा, हेनिंग नाइनटीन जीरो। फिर थर्ड है आपका इकोनॉमिक पेस्ट, इसमें कौन सा है, तो आपको पता है कि हनी भी है, उससे हम हनी लेते हैं, वैक्स लेते हैं। बाकी जो तीन हैं वो तीनों हार्मफुल इफेक्ट है। फिर उसके बाद में रोडेंटिसाइड्स, तो आपको पता है जो रोडेंट्स होते हैं, चूहे वगैरह, उन, उनको अपन रोडेंट्स बोलते हैं, और उनको मारने के लिए जो हम केमिकल यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं रोडेंटिसाइड, और वो आपका है जिंक फॉस्फेट। तो एक जिंक है और एक एल्युमिनियम है, तो यहाँ जिंक दिया हुआ है, तो ये इसका राइट आंसर हो गया। फिर उसके बाद में family of red hairy caterpillar, तो ये आपको पता है आर्किडी है, तो ये आपको ये मान के चलो कि इम्पॉर्टेंट करके बिल्कुल चलना है कि इंसेक्ट के क्लासिफिकेशन से एक क्वेश्चन आपका आएगा। तो जितने भी आपके इंसेक्ट दे रखे हैं उनकी आप कंपेरेटिव स्टडी करके उनके साइंटिफिक नेम, क्लासिफिकेशन ये अच्छी तरीके से कर लेना, उसमें से एमसीक्यू आपका ज़रूर आएगा। फिर नेक्स्ट है फ्रेंड फंगस कि हमारे वो अधिकतर ये मान के चलिए 99% जो है फंगस कैसी होती है, हार्मफुल होती है, लेकिन ट्राइकोडर्मा है यहाँ पे जिसको हम as a bio fertiliser use करते हैं। फिर उसके बाद में हमारे पास में नेक्स्ट है सबसे छोटा जो निमेटोड है वो कौन सा है, या उसकी मतलब यहाँ तो खैर इसकी लेंथ ही पूछी हुई है, लेंथ ऑफ स्मॉलेस्ट, तो ये आपका है पॉइंट टू एम एम। और अगर आपसे नाम पूछा जाए तो ये कौन सा आपका पैरा टाइलस लेकस। तो ये तो आपका हो गया सबसे स्मॉलेस्ट। और अगर मान लो इसी का अपोजिट आ जाए सबसे लार्ज, तो वो होता है आपका 11 एम एम का, और वो होता है आपका पैरालोंगीडोरस। तो ये नाम हो गए। तो ये जितने भी एमसीक्यू हैं आप ये मान के चलो ये आ गया, तो इससे रिलेटेड अभी लॉन्ग आ, स्मॉल आ गया तो फिर लॉन्ग आ जाएगा। तो यहाँ पे ये आंसर आपका क्या रहेगा, पॉइंट टू एम एम, और अगर लार्जेस्ट के लिए आ जाएगा तो वो इलेवन एम एम। फिर उसके बाद में how many pairs of leg, तो ये अपनी होती है थ्री पेयर्स। ये चाहे कोई भी इंसेक्ट होगा उसमें आपको थ्री पेयर ऑफ लेग्स मिलेंगी। नेक्स्ट है मृगला, इसका साइंटिफिक नेम है, तो ये इसी में आपका आ रहा है, तो यहाँ कोई दिक्कत है नहीं, सिरिनस मृगला है, ये इसका साइंटिफिक नेम है। फिर उसके बाद में फिलिंग द ब्लैंक्स, तो फिलिंग द ब्लैंक्स में देखो सबसे पहले आपको दे रखा है the management of any wild species by man is called. तो हम जो वाइल्ड स्पीसीज है उसको कल्टीवेट करते हैं तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डोमेस्टिकेशन। अब देखो एक डोमेस्टिकेशन है तो इसके अपोजिट में इन प्लांट इंट्रोडक्शन भी आ सकता है। तो इस तरह के जो है इस बार आपके दस फिलिंग द ब्लैंक्स हैं। अब इसमें तो चार ही हैं, बाकी इसमें दस हैं। यहाँ पे एक नंबर के हैं और अब आएंगे आपके हाफ नंबर के। फिर उसके बाद में कि वाइट ग्रब जो है उसकी एक साल में कितनी जनरेशन होती है, तो एक जनरेशन होती है। उसके बाद में ये वाला क्वेश्चन है वो इम्पॉर्टेंट है कि earthworm cocoon is formed by, तो किस पार्ट से बनता है, तो वो पार्ट कौन सा होता है, क्लाइटेलम। फिर उसके बाद में है कि the work of pollination is plant is done only by, ठीक है, तो इसमें बीज दे रखा है। अब बीज की आपको पता है कैटेगरी है, तो यहाँ पे आपकी आएगी वर्कर्स, कि जो वर्कर्स होते हैं उन वर्कर्स से जो है पॉलिनेशन करवाया जाता है, क्योंकि वो वहाँ पर नेक्टर को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस, तो इसमें अपने पास में एक नंबर का है, ये इस बार भी इतने ही आएंगे। और इसमें जो है अब ये जो हैं क्वेश्चंस ये वेरी शॉर्ट हैं। अब जैसे सबसे पहले दे रखा है डिफाइन एक्सप्लांट, तो आपको पता है कि टिश्यू कल्चर में जो हम रॉ मटेरियल यूज़ करते हैं वो कहलाता है आपका एक्सप्लांट। और ये एक्सप्लांट कुछ भी हो सकता है, सेल हो सकती है, स्टेम हो सकती है, अपने पास में एग हो सकता है, पोलन हो सकता है। तो कोई भी जो है जिससे कि हम प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, एक्सप्लांट। फिर उसके बाद दे रखा है write any one example of artificial chromosome, तो आपको पता है कि बैक और यैक, यानी कि बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम और ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम, तो इनमें से दोनों में से आप किसी को भी लिख सकते हो। फिर उसके बाद में है कि pomegranate butterfly lays eggs on which part, तो इसमें ये इम्पॉर्टेंट है और कई बार रिपीट हो चुका है। तो जो भी अनार या पोमग्रेनेट का जो फ्लावर होता है उसका जो कैलिक्स होता है उस कैलिक्स के ऊपर ये बटरफ्लाई अपने एग को देती है। फिर उसके बाद में है कि how many pheromone trap set in one hectare, तो इसका सीधा ही आंसर है जो आपके बुक में दे रखा है, फाइव फेरोमोन को आप एक हेक्टेयर में लगा सकते हो। फिर उसके बाद में नेक्स्ट दे रखा है write any two name of fumigant, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि क्या होते हैं। तो जो सॉलिड है वो डायरेक्ट गैस में चेंज होता है तो उसे हम बोलते हैं फ्यूमिजेंट, और ये अपने चूहे मारने के लिए काम में लेते हैं। तो आप एल्यूमिनियम सल्फ जिंक सल्फाइड कर सकते हो, एल्यूमिनियम सल्फाइड कर सकते हो, तो दो कोई भी आंसर, फिनाइल भी आप कर सकते हो, फिनोफ्थेलिन जो है उसको भी आप कह सकते हो। तो ये इस तरह के हैं जो सॉलिड डायरेक्ट से गैस में चेंज होता है। फिर उसके बाद में कार्बेंडाजिम, तो ये एक फंगीसाइड है, तो हम फंगस वाली जो डिजीज़ है उनको कंट्रोल करने के लिए इसको यूज़ कर लेते हैं। फिर उसके बाद में write any two name of human parasite, तो आपको पता है कि एस्केरिस है, एस्केरिस को कह सकते हो आप, प्लाज्मोडियम कह सकते हो जो मलेरिया फैलाता है, अमीबा ले सकते हो। तो ये बहुत सारे पैरासाइट्स हैं जो हमें डिजीज़ करते हैं। फिर उसके बाद में नेक्स्ट अपने पास में है, ये वन एंड हाफ नंबर के हैं यहाँ पे। तो इसमें देखो जैसे यहाँ पे दे भी रखा है कि तीन आपको थ्री ऑब्जेक्ट लिखने हैं प्लांट ब्रीडिंग के, तो इसमें हर आपका हाफ हाफ नंबर का होगा। आपके बुक में करीबन ट्वेल्व ऑब्जेक्ट दिए हुए हैं, जैसे हाई यील्ड है, इम्प्रूवमेंट ऑफ क्वालिटी है, डिजीज़ रेजिस्टेंस है, और इस तरीके से सिंक्रोनाइज है, फोटोसिंथेसिस है, डॉर्मेंसी है। तो इस तरीके से आपको बहुत सारे दे रखे हैं, तो उनमें से कोई तीन आपको लिखने हैं। फिर उसके बाद में है write any three disadvantage of plant introduction, इसको इम्पॉर्टेंट कर लो, बहुत इम्पॉर्टेंट है कि इसमें हमें पता है कि जब हम बाहर से ला के हमने प्लांट्स को इंट्रोड्यूस करा तो उसमें हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स या बहुत सारे हार्म्स आ सकते हैं। और आपकी बुक में दे रखा है कि एक तो वीड का दे रखा है कि हम इसके कारण वीड आ गई, और वीड में भी आपको एग्जाम्पल आप दोगे कि जैसे गेहूँ सा है या आर्जीमोन मैक्सिकाना है। फिर उसके बाद में इनमें डिजीज़ भी आ गई, जैसे आपको श्रीलंका की कॉफ़ी स्मट वाला है वो दे रखा है। और उसके अलावा यहाँ पे जो है प्रोडक्शन या एनवायरमेंटल पॉल्यूशन भी हो सकता है। तो कुछ हमारे पास में ऐसी वैरायटी हैं जिनने पॉल्यूशन, जिसमें अपने पास में वाटर हाइसिंथ है, ये लेंटाना है, तो ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं जिसके कारण जो है हमें प्लांट इंट्रोडक्शन के हार्म्स हुए हैं। उसके बाद में नेक्स्ट अपने पास में P B R three two two, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब देखो लास्ट ईयर आ गया है वैसे P B R three two two और एक टी आई प्लाज्मिड, इन दोनों के जो एग्जाम्पल हैं डायग्राम वो आप बिल्कुल कर लेना डायग्राम के लिए। तो आपकी पी बी आर आ चुका है लास्ट ईयर, तो इस बार टी आई प्लाज्मिड की आने की संभावना है, तो इसको आप दोनों के डायग्राम को अच्छी तरीके से कर लेना। तो ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन रिपीट नहीं होता, कभी-कभी रिपीट भी हो जाता है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट है आपका कि बायोटेक्नोलॉजी का एग्रीकल्चर में क्या सिग्निफिकेंस है। तो आपकी जैसे एग्रीकल्चर में आए तो आपको पता है बीटी कॉटन है, फ्लेवर सेवर है, फिर अपने पास में ट्रांसजेनिक मेज़ है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जो किसके आपके बायोटेक्नोलॉजी के। तो इसी से रिलेटेड आ जाएगा आपका कि टिश्यू कल्चर के कौन-कौन से हैं, तो वो अब यहाँ इम्पोर्टेंट हो गए। तो टिश्यू कल्चर में आपको पता है साइब्रिड और ये वो वाली जो एग्जाम्पल है वो एग्जाम्पल आप यहाँ पे अच्छी तरीके से कर लेना। उसके बाद में what do you mean by integrated pest management. तो सबसे पहले आप ये बताओगे कि जैसे बार्टलेट है तो उन्होंने कंट्रोल वर्ड दिया था, फिर उसके बाद में जो गियर है उन्होंने इसको कंट्रोल की जगह मैनेजमेंट वर्ड दे दिया, और फिर उसके बाद में आप इसकी डेफिनेशन दोगे और डेफिनेशन मतलब ये इतने दे दोगे, फिर क्योंकि वन एंड हाफ का है तो सबसे पहले आपने दे दी, फिर डेफिनेशन दे दी, फिर बस केवल इसकी जो दो थ्योरी दी हुई हैं उनके केवल आप वहाँ पे नाम लिख देना, तो ये पूरा का पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर देखो नाइन्थ क्वेश्चन इसमें था नैप स्पेयर का केवल डायग्राम था, तो वो डायग्राम लेबल डायग्राम जो आपको दो दे रखे हैं, एक तो नैपसेक दे रखा है, एक आपको रोटरी वाला दे रखा है, तो इस बार आपका रोटरी हो गया। तो इस तरीके से आप कंपेयर करके चीज़ों को करो। फिर उसके बाद में जो टेंथ क्वेश्चन है उसमें फिलोडी, फिलोडी मतलब होता है कि जहाँ पे फ्लावर्स जो है वो ग्रो होने चाहिए, उसकी जगह अगर लीफ लाइक स्ट्रक्चर ग्रो हो जाती है तो उस डिजीज़ को हम क्या बोलते हैं, फाइलोडी। और आपके उसमें तिल, तिल की फिलोडी का एग्जाम्पल जो है वो दे रखा है। और उसके बाद में नेक्स्ट आपका है ट्रांसमिशन। तो ट्रांसमिशन क्या है कि जैसे मान लीजिए जो इन्फेक्शियस डिजीज़ है वो इन्फेक्शियस डिजीज़ वेक्टर के थ्रू या किसी और के थ्रू ट्रांसमिट होती है एक प्लांट से दूसरे प्लांट को, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसमिशन। और यहाँ पे आपका एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि लीफ कर्ल ऑफ टमेटो में जो वायरस है वो किसके थ्रू फैलता है, वाइट फ्लाई। तो ये इस तरीके से आप एग्जाम्पल देके पहले आप बताओगे कि इसकी डेफिनेशन दोनों की और फिर उसके बाद में इसके एग्जाम्पल्स दोगे। फिर नेक्स्ट है बैक्टीरिया, डिफाइन करना है बैक्टीरिया को, तो आपको पता है कि प्रोकैरियोट है, यूनिसेलुलर है, फिर उसके बाद में माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, इसकी सेल वॉल से ये सराउंडेड रहता है। तो इस तरह से पहले आप इसकी डेफिनेशन दोगे, फिर इसके कैरेक्टर दोगे। तो कैरेक्टर यहाँ पे दो दे रखे हैं, तो ऐसे टाइम में आप कैरेक्टर इम्पोर्टेंट दिए दोगे। जैसे सेल वॉल के बारे में यहाँ लिख दी, तो अब आप मेसोसोम के बारे में लिख सकते हो, आप राइबोसोम के बारे में लिख सकते हो, या प्लाज्मिड के बारे में लिख सकते हो। तो इस तरीके से जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर हैं वो कैरेक्टर दो ही पूछे हैं, तो उस समय जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर हैं वो आपको यहाँ पे देना है। फिर बैक्टीरिया की जो है डायग्राम आ गया है, तो इन इसमें से भी तीनों हैं, बैक्टीरिया है, वायरस है मतलब, और उसके बाद में तीसरा आपका फंगस है या फिर फाइटोप्लाज्मा है। तो इनकी सेलुलर स्ट्रक्चर है, तो इन चारों में से किसी एक की सेलुलर स्ट्रक्चर आती है तो आप इसको अच्छी तरह से तैयार करोगे। फिर उसके बाद में नेक्स्ट है what is plant pandemic disease. तो सबसे पहले आपको बताना है कि पेंडेमिक क्या होता है। तो पेंडेमिक होता है जब हम पूरे वर्ल्ड में, होल वर्ल्ड में अगर कोई डिजीज़ सेम फैल जाती है तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, पेंडेमिक। और इसका एग्जाम्पल वैसे अभी लेटेस्ट में तो आप कोरोना का दे सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको प्लांट का देना है। तो लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो, फिर रस्ट ऑफ वीट, तो ये पेंडेमिक डिजीज़ है जो पूरे वर्ल्ड में आई थी। फिर उसके बाद में है आपका right importance of earthworm in agriculture, तो ये भी आपकी बुक में बहुत अच्छा दिया हुआ है। तो आपको पता है कि बैट के रूप में करते हैं, वर्मी कंपोस्ट है, सॉइल इम्प्रूवमेंट है, इसीलिए अपन इसको क्या बोलते हैं, फार्मर फ्रेंड बोलते हैं। तो ये आप यहाँ पे दे सकते हो। फिर उसके बाद में ग्रास हॉपर है, इसके आपको माउथ पार्ट और इसमें आप तीन ही दिए हुए हैं, तो आपको बताया पांच हैं, लेब्रम है, मैंडिबल है, मैक्सिली है, लेबियम है, हाइपोफेरिंग्स है। तो इस तरीके से आप तीनों के, और हो सके तो ऐसे क्वेश्चन में आप छोटे-छोटे डायग्राम बनाने की भी कोशिश करना। अब आ गए आपके थोड़े से लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। इसमें अब इस बार जो है सिक्सटीन, सेवनटीन और इन क्वेश्चंस में आपके पास में ऑप्शन भी आएगा, तो सिक्स क्वेश्चन आएंगे। अब देखो पहला वाला जो है सिक्सटीन वाला, what is germ plasm conservation. सबसे पहले तो आप जर्म प्लाज्म की डेफिनेशन दोगे, फिर आप बताओगे कि इनको कैसे कंजर्व करते हैं। तो इसमें आप दो आपके मेथड दिए हुए हैं, इन सीटू और एक्स सीटू, तो वो आप दोगे कि इन सीटू में हम कैसे करते हैं, एक्स सीटू में करते हैं, क्योंकि तीन नंबर का है। तो ये आपका लगभग एक पेज का इसका डिस्क्रिप्शन होना चाहिए। फिर उसके बाद में अगला है right effect of nematode on plants. तो ये आपका जो बुक है उसमें बहुत अच्छा दिया हुआ है कि किस तरीके से जो है हम ये जो निमेटोड हैं वो प्लांट्स को डिस्ट्रॉय करते हैं। जैसे आपका दे रखा है कि लीफ येलो हो जाती है, फिर उसके बाद में ग्रोथ कम हो जाती है, न्यूट्रिशन कम हो जाता है, जो रूट्स हैं वो वीक हो जाती हैं, क्लम्पी हो जाती हैं, और अगर फ्लावरिंग है तो वो भी लेस नंबर होती है, फ्रूटिंग है तो वो भी लेस नंबर होगा, उसका वेट कम हो जाएगा, उसका साइज छोटा हो जाएगा। तो ये सारी कम से कम जैसे तीन हैं तो कम से कम आप इसमें छः हार्मफुल इफ़ेक्ट लिखोगे। फिर उसके बाद में नेक्स्ट है कि possibilities and importance of fisheries pisciculture. तो इसमें आप ये बहुत अच्छा आपके बुक में दिया हुआ है, तो कम से कम पाँच पॉसिबिलिटीज़ आप लिखोगे और पाँच ही आप इसकी इम्पोर्टेंस लिखोगे। तो इस तरीके से ये भी आपका कम से कम एक पेज का आंसर होना चाहिए। तो तीन नंबर आपको जब भी मिलेंगे जब पाँच पॉसिबिलिटीज़ लिखोगे और पाँच इसकी इम्पोर्टेंस लिखोगे। नेक्स्ट है आपका डी सेक्शन, जिसमें चार नंबर के क्वेश्चन है, ये नाइनटीन और ट्वेंटी इस बार भी इसी तरीके से आएँगे, इसमें भी ऑप्शन आएगा। और ये मान के चलो कि पहला जो नाइन है ये आपका इंसेक्ट में से कंफर्म है। तो अब जैसे मान लीजिए कि टर्माइट आ गई है, ये आ गया, तो अब अपने पास में कातरा है, वाइट ग्रब है, ठीक है। तो इसमें ये क्योंकि चार नंबर का है तो पॉइंट भी इसमें चार दिए हुए हैं। सबसे पहले आप टर्माइट है उसका साइंटिफिक नेम लिखोगे और फिर आप उसका क्लासिफिकेशन भी दो, और नहीं पूछा है तब भी आप दीजिए। पहले आप उसका इंग्लिश नेम लिखोगे, फिर जो है उसका साइंटिफिक नेम लिखोगे, फिर ऑर्डर लिखोगे, फिर फैमिली लिखोगे, उसके बाद में फिर आप इसकी लाइफ साइकिल लिखोगे, फिर लाइफ साइकिल में आप उसका डायग्राम भी बनाओगे, फिर उसके बाद में लॉसेज हैं, फिर उसके बाद में मैनेजमेंट है, तो मैनेजमेंट में आप तीनों दोगे, कल्चरल भी दोगे, केमिकल भी दोगे और बायोलॉजिकल भी दोगे। तो ये जब सारे चार पॉइंट आप लिखोगे तब जाके आपको इसमें नंबर मिलेंगे। फिर ऐसे ही जो है ये आपके है, तो इसमें प्लांट की जो डिजीज़ है तो यहाँ पे आपके तीन चैप्टर हैं, जिसमें रबी वाला हो गया, खरीफ वाला हो गया और फिर आपका फ्रूट वाला हो गया। तो इन तीनों में से जो चैप्टर हैं उनमें से ये आते ही आते हैं। तो इसमें भी वही है कि सबसे पहले आप इसके सिम्टम पूछें, फिर पैथोजन पूछें तो पैथोजन, फिर उसका साइंटिफिक नेम, फिर उसका कोई कैरेक्टर है तो वो, फिर उसके बाद में मैनेजमेंट है, अगर डायग्राम है तो डायग्राम है। तो इस तरीके से इन जो क्वेश्चंस हैं इन क्वेश्चंस का आपका जो है टू एंड हाफ, यानी दो पेज, और फिर जो तीसरा पेज होगा वो हाफ होगा जिस पे कि आपका इसका डायग्राम होगा। तो कम से कम इसमें आपको टू एंड हाफ पेज का आंसर देना है इनमें, और जो आपका तीन नंबर है उसमें कम से कम आपका एक पेज का आंसर होना चाहिए। तो इस तरीके से आप इसको डिस्क्राइब करोगे, ठीक है। Okay, thank you.